Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एक मल्टी बैगर स्टॉक की। मात्र तीस रुपए में क्या मौका INVESTMENT का है? अगर INVESTMENT का मौका है तो रिस्क कितना है? ये क्वेश्चन सबसे पहले आपके जहन में आना चाहिए कि भाई मौका INVESTMENT का अगर दिख रहा है तो रिस्क कितना है, क्योंकि risk management should always be your first priority. क्यों? क्योंकि stock market investment are subject to market risk. इस लाइन का महत्व समझे, इस लाइन की इंपॉर्टेंस बहुत बड़ी है। सबसे पहली प्रायोरिटी जो कैपिटल आप इन्वेस्ट कर रहे हो उसको बचाने की, यानी कि अगर रिस्क आपकी अफोर्डेबिलिटी के अंदर आता है तभी इन्वेस्ट करें, अदरवाइज या तो पोजीशन का साइज रिड्यूस करें या फिर अवॉइड करें। सबसे इंपॉर्टेंट बात। चलिए स्टॉक को देखते हैं। मात्र तीस रुपए में कुछ दिन पहले हम इसके बारे में बात कर रहे थे, आज फिर से बात करेंगे क्योंकि फ्राइडे को बहुत इंपॉर्टेंट वॉल्यूम देखने को मिला, तो आने वाले टाइम पे स्टार्ट हो सकती है बड़ी रैली। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। टेक्निकल एनालिसिस यानी कि प्राइस एक्शन की सीरीज अगर आपको सीखनी है तो ज्वाइन कीजिए मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके, क्योंकि प्राइस एक्शन बहुत ही एडवांस लेवल की चीज़ें आपको दिखाता है, जो कि एक रिटेल निवेशक को जरूरी है देखना इंस्टीट्यूशन का ऑर्डर फ्लो कहाँ को जा रहा है। जब वो ऑर्डर फ्लो देखता है यानी कि ट्रेंड को समझता है, तब उसे पता लगता है भाई कहाँ पे सप्लाई बैठी है, कहाँ पे डिमांड। क्योंकि आप यानी कि रिटेल निवेशकों के मैं कहूँगा थोड़ा बहुत खरीदने बेचने से कुछ नहीं होता है। जो मार्केट में मूवमेंट आता है वो मार्केट मेकर्स जो हैं यानी कि जो मूवमेंट मेकर हैं बड़े इंस्टीट्यूशन, उनके बेस पे आता है, चाहे छोटा स्टॉक हो या बड़ा स्टॉक। अब जरा देखिए तसल्ली से, स्टॉक का नाम यहाँ पे है RVNL, रेल विकास निगम लिमिटेड। तीस रुपए पे ट्रेड कर रहा है, छह हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, प्रॉफिट ग्रोथ जबरदस्त, पी रेशियो हर सात रुपए पे आपको एक रुपए कमा के दे रहा है, कोई कमी नहीं है, अर्निंग पर शेयर बढ़िया, डिविडेंड भी बढ़िया देता है। लेकिन इस स्टॉक में खास बात क्यों क्या है अभी के टाइम पे? अभी कुछ दिन पहले भी हमने इसके बारे में अपडेट किया था, लेकिन इंतजार कर रहे थे जिस वॉल्यूम का, वो वॉल्यूम हमको फ्राइडे देखने को मिला, इसीलिए आज अपडेट आपके लिए लेके आए। यहाँ पे एक और चीज मुझे देखने को मिली है, ये देखिए जरा, ये वो लोग हैं जो दो लाख से ज्यादा रुपया लगाते हैं किसी स्टॉक में, यानी कि बड़े हाई नेटवर्थ वाले इंडिविजुअल। तो दिसंबर और मार्च का अगर मैं यहाँ पे नंबर देखूं तो मार्च में हाई नेटवर्थ वाले लोगों ने माल खरीदा है। यहाँ पे देखिए तीन करोड़ सड़सठ लाख है, यहाँ पे चार करोड़ पैंसठ लाख, मतलब एक करोड़ शेयर्स इन्होंने उठा लिए। एक करोड़ शेयर्स अगर तीस रुपए के रेट पे आप देखो, पच्चीस अगर उस टाइम पे कम भी होगा, पच्चीस का होगा, पच्चीस, आ, एक करोड़ शेयर्स पच्चीस करोड़ का माल उठा लिया। देखिए इतना छोटा सा शेयर है। उसके अलावा अगर मैं फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों को देखूं तो यहाँ पे इन्होंने भी जो है माल बढ़ाया है। देखिए ऑलमोस्ट अगर देखिए सिक्सटी थ्री, सिक्सटी फोर लाख से एटी सेवन लाख के आसपास इनके शेयर्स भी चले गए, इन्होंने भी कुछ लाख शेयर्स यहाँ पे बढ़ाए हैं। तो यानी कि क्या हो रहा है भाई ये स्टॉक में? अब आपको यार रिटेल निवेशक, रिटेल निवेशकों को भी देखते हैं क्या उन्होंने भी माल बढ़ाया, तो धीरे धीरे उन्होंने भी माल यहाँ पे खरीदते हुए दिखे हैं। दे देखिए किस तरीके से रिटेल निवेशकों ने भी कुछ यहाँ पे लाख शेयर, कुछ लाख नहीं मैं कहूँगा करोड़ शेयर्स यहाँ पे बढ़ाए हैं रिटेल निवेशकों ने भी। लेकिन जरा इस स्टॉक को समझते हैं, देखते हैं हर पर्सपेक्टिव से।
अब स्टॉक को में ये मंथली चार्ट है, मैं आपको हमेशा कहता हूं कि ऑलवेज लुक फॉर करेक्शन। किसी भी हिसाब से आपको खरीदना है, एक ही परिभाषा है Stock Market का, एक ही फॉर्मूला है, इंपल्स आएगा करेक्शन आएगा, इंपल्स आएगा करेक्शन आएगा। और जब ये करेक्शन आती है ना, तो ये जो करेक्शन का रिजॉल्व होना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे ये रिजॉल्व होगी, ये आपका स्टॉप लॉस, ये आपका एंट्री पॉइंट, ये आपने पूरा का पूरा प्ले किया, फिर करेक्शन आएगी, फिर आपका यहाँ पे पोजीशन साइज बढ़ाओगे या फिर यहाँ पे स्विंग पे आपने बेच दिया, यहाँ पे दोबारा खरीदना चाहो तो दोबारा मौका है। स्टॉप लॉस क्योंकि इन करेक्शन के रिजॉल्व होने को जब आप देखते हो ना, तो यहाँ पे रिस्क कम से कम होता है। मान लो देखिए दस रुपये के लेवल से भागा था ये बीस बाईस रुपये के लेवल पे, देख रहे हो आप, बीस बाईस रुपए के लेवल पे, और उसके बाद आई करेक्शन, और करेक्शन आई, करेक्शन के बाद फिर आप कहोगे हाँ भाई ये करेक्शन का रिजॉल्व हुआ, ये देखिए और भाई बीस रुपये से और सीधा सफर तय किया छत्तीस का, फिर करेक्शन आई ऑलमोस्ट छब्बीस रुपये के लेवल पे, फिर देखिए करेक्शन रिजॉल्व होने स्टार्ट हो गई है, और अब देखिए ये अब आप कहोगे यार कहाँ अठारह से छत्तीस और यहाँ पे ये छब्बीस से क्या बावन रुपये पर पहुंचेगा टारगेट, यानी कि फिफ्टी टू पे बिल्कुल पहुंच सकता है। और एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए अक्सर जब फिबोनाची की बात हम करते हैं तो वहाँ पे होता क्या है, हम देखते हैं भाई कितना बड़ा इंपल्स बना, उसके बेसिस पे जो करेक्शन है वो कितनी है, जैसे कि थर्टी एट, ये देखिए पहले इस इंपल्स लेग की बात करते हैं, देखिए ये इंपल्स लेग मैंने बिल्कुल बॉटम से यहाँ पे तक लगा दिया, और अगर आप देखोगे यहाँ पे जो करेक्शन आई थी वो थर्टी एट परसेंट की करेक्शन। अब आपको यार ये मतलब जितने इंपल्स बनी थी उसकी थर्टी एट परसेंट की, यानी कि एक बहुत बढ़िया करेक्शन। ऑल्दो ये करेक्शन 50% तक या यानी कि और पॉइंट सिक्सटी टू परसेंट के आसपास तक भी जा सकती है, बट ये एक बढ़िया करेक्शन थी। और अभी की सिचुएशन के हिसाब से अगर मैं देखूँ यहाँ पे इसको डिलीट करके कि अभी की जो करेक्शन है वो कितने परसेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है करेक्शन की डेप्थ नापने के लिए फिबोनाची, बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा। ये देखिए अगर अभी की करेक्शन देखें, जैसे मैंने आपको कहा था ये कितनी थी 38% की, ये 50% की, बहुत ही बढ़िया भाई, मतलब correction, healthy correction, not a bad correction, this is a healthy correction 58। और करेक्शन कितने डीप तक जा सकती है, ये 61, 61.8 के आसपास तक फिबोनाची के हिसाब से। एक और नया टूल आपको दे दिया करेक्शन की मेजरमेंट नापने का। अब आपको यार ये तो बहुत ही अच्छा टूल है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये फिबोनाची को जब हम यूज़ करते हैं ना तो करेक्शन की डेप्थ नापने के लिए कि भाई कितनी करेक्शन जा चुकी है, जैसे पहली करेक्शन 38 गई या 58 गई, अब इसका रिजोल्यूशन आप देखिए स्टार्ट हो चुका है। देखिए ये, ये इंपॉर्टेंट पार्ट करेक्शन की डेप्थ कई बार हम लोग मिस कर जाते हैं। करेक्शन की डेप्थ जब हम नापते हैं तो पूरी इंपल्स को लीजिए, इंपल्स के कंपैरिजन में, इन कंपैरिजन टू इंपल्स आप करेक्शन की डेप्थ नाप रहे हो कि मान लो स्टॉक पहुंचा 10 से लेके 20 रुपए तक लेवल, तो इंपल्स की लेंथ कितनी होगी, 10 के लो से यहाँ पे और 20 तक पहुंचा तो इंपल्स की लेंथ होगी 10। अब आप कहोगे इसमें 38 यानी कि फोर्टी परसेंट के आसपास की करेक्शन आएगी, तो 10 में यानी कि ये वापस आया 10 से 4 माइनस करके 6 के आसपास तक, तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बिल्कुल एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं। यहाँ पे कई बार आप देखोगे कि 50 से हल्का सा नीचे या 38 से हल्का सा ऊपर, तो ऐसी चीज़ें, ये भाई आइडियल सिचुएशन तो है नहीं। तो हाँ भाई आप कहोगे भाई मंथली की करेक्शन रिजॉल्व हो रही है, और, और दूसरी इस करेक्शन को जब आप देखोगे this is just an extension to this pull back kind of scenario भी देखिए, यानी कि प्रीवियस हाइज के पास ये पुल बैक भी है। अब आप कहोगे जो पहले जहाँ पे सप्लाई का काम कर रहा था वहाँ पे अब डिमांड जनरेट हो रही है, यही तो चीज़ है लर्निंग की, सप्लाई एंड डिमांड। देखिए ओवरऑल देखिए इंपल्स करेक्शन इंपल्स, अब नेक्स्ट टारगेट कहाँ पहुंच रहा है? नेक्स्ट टारगेट तो 50 के लेवल के पार, और 30 रुपए से अगर हम 50 का टारगेट लेके चलते हैं तो परसेंटेज आप कैलकुलेट कर लीजिए, मतलब 30 से 60 होता है आपका पूरा का पूरा 100% तो मान के चलिए 70-80% का गेन, बढ़िया है कि नहीं है? बहुत ही बेहतरीन। बट यहाँ पे जरा और छोटे टाइम फ्रेम पे समझते हैं, क्योंकि स्टॉक को अगर हमें देखना है तो एक टाइम फ्रेम पे नहीं देखेंगे भाई, हर टाइम फ्रेम पे, हर टाइम फ्रेम के बाद lower time frame, that is the most important part to understand. Now see, last time पे जब ये करेक्शन रिजॉल्व हुई थी ना, तो इस करेक्शन के साथ ये इंपॉर्टेंट लेवल था 24 इज द बेस्ट। वीकली की बुलिश क्रॉस, वीकली की बुलिश क्रॉस के बाद करेक्शन और with stop loss of this, amazing. But ये आप देख रहे थे इस करेक्शन को बिल्कुल मैं कहूंगा ब्रेकआउट के नियर बाय कर रहे थे, लेकिन ब्रेकआउट से पहले जब आप इसको समझते ना तो आप 20 के लेवल पे सिचुएशन को समझने की कोशिश करते हैं और ये आपका स्टॉप लॉस होता है। तो जितनी जल्दी हम करेक्शन को समझते हैं, हाँ रिस्क लेवल मतलब ये स्टॉप लॉस, अ, बहुत कम होता है, बट ये है कि कंफर्मेशन थोड़ा सा कम हमारे पास होता है, कंफर्मेशन। और यहाँ पे आके कंफर्मेशन जबरदस्त, बुलिश क्रॉस, बुलिश क्रॉस के बाद की करके, अ, करेक्शन, दैट इज अ ब्यूटीफुल, मैं कहूँगा कॉन्फ्लुएंस काइंड ऑफ सिनेरियो कि आपके भाई एक और कंफर्मेशन मिल गई, एक और स्टैंपिंग लग गई कि अब तो बढ़िया सिचुएशन है। Now see what happened after that, 36 सीधे 24 से 36, जबरदस्त मैं कहूंगा 33.3% का return, ultimate with stop loss of this, आप कहोगे अमेजिंग, मजा आ गया। Now see this correction, this correction अगर आप देखोगे बिल्कुल टॉप लाइन को ड्रॉ करते हुए एक, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करोगे, पीक पॉइंट को ड्रॉ करते हुए, व्हाट हैपेंड, ये जो ट्रेंड लाइन है वो ब्रेक हुई, एंड ट्रेंड लाइन के ब्रेक के बाद वी एक्सपेक्ट कि हमारे पास इसका रीटेस्ट हो। समझ रहे हो इस बात को, इंपॉर्टेंट बात, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इसका रीटेस्ट हो, and we got the retest also, and after retest it also start moving, तो that is again an important point. तो अभी हम बहुत ही मतलब इन लेवल्स पे अभी हम, अभी हम इन लेवल्स पे हैं करेक्शन रिजोल्यूशन की, and you can just see where is our stop loss. 26 की रेंज में मैं कहूंगा एक पॉइंट और नीचे लगा लीजिए, 25.5 के रेंज में अपना स्टॉप लॉस, तब आपको कहोगे वाओ दैट इज अमेजिंग। अब देखिए अब हुआ क्या, इसने चीजें क्या स्टार्ट करी, हाई बनाया, करेक्शन आई, हायर लो बनाया, अब फिर रैली स्टार्ट हो चुकी है। तो ये अर्ली सिग्नल, अर्ली सिग्नल 30 का एंट्री पॉइंट और विद स्टॉप लॉस ऑफ 26, और अर्ली मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। अब मैं छोटे टाइम फ्रेम पे यानी कि, अ, डेली पे भी आपको लेके चलूंगा। हमेशा याद रखें, whenever we got a bullish cross, either bullish cross और a bearish cross, we expect a jump. Uh, in bearish cross, we expect a correction यानी कि फॉल इन, uh, बुलिश क्रॉस। अब देखिए बुलिश क्रॉस मिला हमको, करेक्शन की एक्सपेक्टेशन थी और करेक्शन आई, और ये लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट, और फ्राइडे का मुझे वॉल्यूम बहुत पसंद आया, और इस फ्राइडे के वॉल्यूम के बाद देखिए रैली स्टार्ट कभी भी हो सकती है, इसीलिए ये बेस की फॉर्मेशन जो हुई, और जैसे कि मैं आपको दिखा रहा था कैसे सिनेरियो बन रहा था, Rally, correction and again the rally is started moving. But अगर फ्राइडे को देखो तो कैंडल में एक विक काइंड ऑफ सिनेरियो बना है, एक लंबी विक, मतलब कुछ बहुत यहाँ पे सेलिंग हुई है। तो इसको जाइए छोटे टाइम फ्रेम पे देखिए। छोटे टाइम फ्रेम पे अगर देखते हैं तो ये जो आवरली का ब्रेकआउट हुआ था उसके बाद का पुल बैक आपको देखने को मिल रहा है, मतलब और भी इंपॉर्टेंट चीज़। तो ऐसे आप मल्टी टाइम फ्रेम को यूज करके बड़े टाइम फ्रेम को छोटे में देखिए, छोटे टाइम फ्रेम को और छोटे में देखिए, तो आप एक एनालाइज करते हो सिनेरियो क्या बन रहा है। और फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये स्टॉक होने वाला है आने वाले कमिंग वीक्स में। और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। रिस्क मैनेजमेंट को हमेशा प्रायोरिटी रखें। प्राइस एक्शन सीखने के लिए मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.